अब से पहले आप सभी को मेरा प्यार भार नमस्ते मेरा नाम है मौनीका मैं हूँ तराखन देव भूमी किदार घाटी के एक छोड़े से गाउं रेल गाउं से स्वागत आपका मौनीका किदार घाटी ब्लॉक में और किदार घाटी के इनको उबसुरत पहाड़ों से तो दोस्तों आज मेरे ब्लॉक की स्टार्टिंग सुवह की लगभग साड़े आठ बजे से हो रही है और नास्ता बगएरा भी हो गया है और आज काफी अच्छी देश धूख खिली हुई है मेरी ममी ने ब्रेकफास्ट बगएरा भी कर दिया है और ममी यहाँ पर आख सेख रही है तो अब ममी लेके जाएगी काली को है ना ममी अब धूब तो हमारे घर पे लगी नहीं बाकी यहाँ नीचे सीड़ियों में लग चुकी है दूब और आज मोसम देके वई काफी स्वहाव जूबना है आसमान बिलकिल क्लीन है ए ए वहासिमान बिलकुल कलीन है में बाकी कि आधियों व्लोग में में देखा होगा कि मैं उपर 20 भंडर से बीज़ लेके आया थी पहाड़ी बेंचा कि आजकल की अचिशन गार्डन में बॉह जाते हैं कि आजकल जोर्टी है ना तो व मर गई है तो अब बीज को बोने की तयारी हो रही है तो आज मैं बूज नंगी ! का का कई गार्थम मेर इंट लिए है कि वूह घृते Streूर्श 21 वी तो इस पॉलसिन में लिए उनन पो राव डान orum के सो नई है कोट न değil है तो मैंने ले लिए कडाल है कि जन गालडन के लिए कुदाल को दो ढई हैं दनाती जान में चलेघा हैं क्यूंअ हम्हें भी काम सब्सक्राइब लोड़कोर हमें लिए ने पर दमसे कड़िण hack appreciated तो मम्मी काली को दे जाएगी तो यहां पर यह रही कंडी तो कंडी का ना एक काखा टूट रखा है और एक काखा है और ऐसे मैंने ना चुन्डी रगा रिखिया इस पर तो अब लेके चलती हूं कंडी को नीचे तो अब इना बाबाजी भी मिल गई है मुझे और बाबाजी जा रहे हैं अपने खेत में स्वाइलटी लेके बाबाजी नास तब है की? अच्छा अबा गरे गाड़ जाना की? गास गाड़ अच्छा गरे गाड़ी सकली? जरजर होनी चाइड अब होने चाहे है अब फोरची थोड़ थोड़ नींकाल अच्छा भबाजी बोली है की सरसँओ थोड़भा हुआ और थोड़़भा नहीं हुआई हुआ तो बाबाजी जा रहा है अपने खेत में यहा नीचे गेंहों के सार में तो चलिए जी बाबाजी तो चले गई है अपने खेद में बागी अब मैं भी जा रही हूँ अपने सगोडे में और एक साइड में रिशाल्टी रख रही है और एक साइड कंडी रख रही है तो अभी मैं जा रही हूँ कीचन गार्डन में वीज बोने के लिए तो चलते हैं और ठीक यहां पीछे दिखाई दे रहा है कीचन गाडन और आज काफी अच्छी तेज धूप खिली भी है और काली नहीं मिलकों उपर से चिला रही है वो अडियों कि वहां नीचे क्यों गई गई तो मुझे क्यों नहीं लेके गई तो चलिए जी अब चलते हैं यहां उपर दाने भी आ जाएंगे यह देखे फूल गया है पूली तरह से दनिया इधर की साइड है लसन का सगोड़ा मतर लेसन का सगोड़ा है और लेसन भी काफी अच्छी हो रही है गड़ाई करने के बाद लेसन भी काफी अच्छी हो रही है और नीचे नीचे की साइड देखे वह मटर के पौदे हैं जिन पर थोड़ा बहुत मटर लगे वे हैं इस साल तो हमने काफी सारे मटर बोर के थे लेकिन जो मटर से ना वह पक्षियों ने खाए बीज बाकि इधर की साइड है छोटा सा मला क्यारी है प्याज बोर का था तो बारिस लगेंगा प्याज भी काफी अच तो यह फूलने के बाद इस पर देखे वाई अभी यह हरा है जब अची तरह से सूख जाएगा फिर इसको काटके घर ले जाएंगे और जो राई होती है ना वह सरसों की तरह होता है थोड़ा बहुत और राई के फूल भी सरसों की तरह होते हैं कुछ इस तरह से देखिए तो चलिए जी अब इधर की साइड बनाओंगी मैं सगोरा यहां पर मैंने खाली कर दिया था और कुछ काटके राई में भैंसों को ले गई थी तो चलिए जी कुदाल से पूरा खरपतवार निकाल देते हैं तो तो दोस्तों मैंने यहां पर छोटी सी क्यारी बना दिया है और पूरा खरपतवार भी निकाल दिया है काफी जादा आफ़ा आई भाई और वहां पर हाथ भी बिच्छू घास ने काटा मेरा तो अबना में यहां गोबर डालोंगी तो चलिए जी अब चलते हैं और उपर देखे काली मुझे देख रही है नीचे बोड होगी क्या कर रही है और चिला रही है और वहाली भैस तो आराम से रहती है लेकिन काली जैसे हमको नीचे खेट में देखती है ना तो चिला ना सुरू कर देती है आजका न हमारे गाओं में बंदर व्यार के तो बंदर ने इतना आतंग मचा रहें न यहां कीचन गाल्डन में बोले ही क्या तो चलते हैं अभी गोबर के लिए और आदा आदा कंडी ही गोबर की लाओंगी क्यूंकि न इसका एक काखा टूट रखा है तो चलते हैं उधर और गोबर भी भारी खाद वरूंगी क्यूंक बारी खाद हो दिया है काफी अचन गाल्डन के लिए और हमारी गोबर की धेल Toh Kaccia लिदू हम यहीं डालते हैं मतलब कच्चा गोबर होता है हम यहीं डालते है बाकि इधर की साइड काउं और गाओं की भावी लोगों के लिए गोवर्ड दे रखा था मलप खाद दे रखी थी ले जाने के लिए तो मलप की चन गार्डन में ले गए वो अपने तो यहां है बारीक खाद बिल्कुल बारीक यह देखिए तो यह काफी अच्छी होती है यह वाली खाद उदर की साइड से सिर्फ कचा लिदूली है चलिए ज स्थ. काफी बेंड दे एमली हो यहां बारीक, क्ड़ मेंसे बाराद द्दागर चलिवर्गर्व देखिए बारीक, क्यों आदा प्ला ठाद धार्वाज़ मिदेए, प्ला बाराद जूड़ा गा तो क् वेंड बाराद देने दे लिए है मैंक्वा इंट बार का बार च्ता है तो मैंने फुल कंडी बरी है और एक आखा तो टूल रखा है तो कंडी तो मैंने फुल भर किया ही रेखिए तो चाहते हैं वह से जादा दू नहीं ले जाना है तो मैंने यहां पर ना एक मुल्किनी गोबर की भी डाल दी है इसको अच्छे तरह से फैला देती हूं एक कंडी तो मैंने यहां पर फैला दी है अच्छी तरह से अब चलते हैं दूसरी वाली कंडी के लिए तो मैं यहां पर दूसरी कंडी भी ला गई हूं और अभी मैं लाई हूं सिर्प आदा कंडी तो इसको भी अच्छी तरह से फैलाओंगी यहां पर तो अच्छी तरह से ग बीज हैं, तो इस पे हैं बीन्स के बीच, और इस पे देखते हैं क्या है, इस पे हैं ककड़ी के बीच, थोड़ा ही ला रेके हैं, और कुछ हम बाद में बोएंगे, इस पे ये रहा, इस पे देखते हैं क्या है, अड़े, इस पे हैं खीरे के बीच, तो यह मैंने लाई रखे इसका देखता हैं कि चीजिस तो इसमें कड़्वे करे ले के बीच देना कड़ू के बीच है । इसमें हैं लम्बे वाले कद्दू के बीच तो कुछ इस तरह से होते हैं तो जो ये बीन्स के बीच है ना तो इनको मैं दो-दो करके बोगूँगी मैंने यहां पर हल्की हल्की रेखा खीची फिर रेखा जो खीची ना तो उनमें मैं दो-दो बीच डाले फिर इसके उपर से गोबर भी डाल दिया है तो अच्छी तरह से यहां पर मैंने एक चोटी सी क्यारी बना दी है बीन्स की इतने बीच बज रखे हैं तो इसको मैं उधर की साइड बोगूँगी जहां हमारा हल्दी का सगोड़ा है तो वहां चलते हैं जो कड़वे करेले के बीच है तो इसको मैं इधर की साइड बो लेती हूँ तो देखते हैं होता की नहीं होता है आज पहली बार मैं अकेले कर रही हूँ कीजन गाल डंगा काम नहीं तो ममी भी साथ में मदद करती थी लेकिन आज ममी बहसों के साथ जा रही है तो देखते ह मैं अच्छे तरह एसे कड़वे करेले को बहूंगी बीज तो मैंने डाल दिये हैं कुछ और डाल देती हैं तो पूरे बीज यहां पे मैंने डाल दिये हैं अब इसको उपर से मिटी डारूं भी अच्छे तरह से करती हो हैं कड़वे करेले बोलिये हैं और इसके उपर से ऐसे घासुष डाल दिया है अगर पक्षिया नहीं रखेंगे तो हो जाएंगे पौदे नहीं तो देखते हैं बाद में बीज तो मैंने बोल दिये हैं अब बच रखे हैं खीरा हो गया और गोल वाले कदू और लंबे वाले थे हैं चोटे चोटे तो चलते हैं अदार कीसाई बोलने के लिए बाकि जो एक खेत ना तो हमना यहां गया हों और जोब ऊई हैं 7 में वाल आदा खेत जोगू का है और אח scorpion का है और ने की ऊपर की शाइड गार्डून अदर की साइड हविये हैज कि यहां पर साइद में गदू बोंगी तो यहां पर में बोऊँगी लमबे वाले कद्व तो इतने बीज बहुत है RAM को यहां हमारा हल्दी का सगुर्णा तो यहां आमने सिर्फ लदूली बिचार क्या है मैं यहीं बहुँगी मैं कटडी के बीज यहाँ में बहुँगी गरताकें लल्हें तक ठरतक सब्सकूरी में इस पर है कखडी, पर लिख पर में बहुँगी। एदेम Já को बीज कॉपर दूआ बहुँगी करताय के गोल के दूए वीज बच रहा है तो अब चलते हैं उदायर की साइड जो यह बचे हुए हैं फ्लास दिंके उनको वोने के लिए चलते हैं फटा फट से प्रिजन गार्डन में काफी सारा काम बचा हुआ हैं फिलाव तो मैं आर की थी यहां बीज बोने के लिए अभी तो लेसुन में भी काम है प्याज में भी काम है तब मैं पहुंच गई हूँ दूसरे हल्दी वाले सगोरे में तो यहां तो हमने हल्दी की अंगलियों की वह आई का रखी थी आप लोग ने बहुत पहले मेरे ब्लॉक में देखा होगा तो चल लिए अब इहां भी फ्लास भी बहुत लेता है, नीचे की इचसाइड को, अब कंगड़ी के बीज बैच रखें हैं तो कंगड़ी में वह उपर साइड बो लेती हूं मैं, तो जो कंड़ी के बीज है, इन इसको मैं यहां पर बो लेती हूं तो यहां पर है लैसून उदर की साइड है प्यास तो इसमें हम काम करेंगे दूसरे दिन कीचन गार्डन का काफी तेज धूब भी हो गई है कीचन गार्डन का काम है काफी है जब मैनात करना है तब यह साइग मिलती है कीचन गार्डन में कई लोग को कमेंट था भी है आपके कीचन गार्डन बना कुछ भी चीन नहीं है सिर्फ धनिया लैसुन और राई गया लावा तो अब सबजी बोने का सीजन भी आज़ता है और जो ब्रोकरी वगेरा रहती है वो तो हम बोते नहीं है गोवी वगेरा तो हम बौते नहीं है बहुत ही कम बोते है वैसे गाओं के ताउजी देते हैं हमें वो पौधे लगाने के लिए तो हम लगाते हैं जो ये सर्टी लारगी है ना मेरे छोटी सी सर्टी लारगी है ज्यादा बड़ी सर्टी नहीं लारगी है तो इस पर मुझे ना नीचे-नीचे की साइट से जो निकालने है बैंस के लिए जो बारीक बारीक पॉधे होंगे जोके तो वही निकालने हैं बागी मेरे पीछे लेखे वही गैहों की सार जो काफी खूपसरा दिखाई दे रही है यहां से यहां हैं बारीक बारीक पॉधे जोके छोटे छोटे हैं तो इसको निकालने मैं ऐसे उपाड के तो मैंने इस वैल्टी में इतने जो निकाल दिये हैं तो इतना बहुत है इतना बहुत होता है डालने के लिए बाहर पर जब आएंगे बैसे और हमारे जो गौसा लए ना वह खाली खाली सी हो गई है क्यों अपना काफी तेज़ भूप होती है इसले ममी ना गाई को अंदर ही बांद रखा है तो यह देखिए स्वाल्टी कोई मैंने यहां गौसा लेकी अंदर रख दिया है अब चलते हैं घर की और चलते हैं यह बांद पती हैं जो कर 39 लेकी तेज़ है क्यों लेकी और भूब ह Soukаж मों अपना कान likely में खांड़ के रखाईanic झांब circular लेकी तेखिते हैं और का भी जूपए ना यहमार है जह चुत्सकार मुाहर है को वह बढ़ार मुझे ृ disruptive